ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं आप लोगों का अपने इस कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस कार्यक्रम के माध्यम से हम ज्योतिष के अलग-अलग विषयों पर बात करते हैं। यदि आप मेरा ये पूरा वीडियो देखेंगे तो आप हस्तरेखा के विषय में अच्छी जानकारी प्राप्त करेंगे और आप किसी की भी रेखा को बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, उसका मार्गदर्शन कर सकते हैं। यहाँ तक कि यदि आप पूरी तरह से ये सीख गए तो आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से इम्प्रेस करेंगे, जिससे कि आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा, आपका ज्ञान भी बढ़ेगा। तो आइए शुरू करते हैं हस्तरेखा के विषय में। आज हम बात करेंगे सूर्य रेखा के विषय में। सूर्य रेखा वो होती है जो व्यक्ति को मान सम्मान प्रसिद्धि दिलाती है। हम आपको एक बार फिर बताना चाहते हैं कि जीवन रेखा जो है वो सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि जान है तो जहान है। इसके बाद आता है आपकी मस्तिष्क रेखा। जीवन रेखा से शरीर का देखा जाता है, मस्तिष्क रेखा से उसके बुद्धि, विवेक और शिक्षा दीक्षा देखी जाती है। हृदय रेखा, हृदय रेखा क्या है, उसके शरीर के आंतरिक हिस्सों के बारे में पता चलता है कि उसका कैसा शारीरिक क्षमता है। इसके बाद मैंने आपको बताया भाग्य रेखा के बारे में। भाग्य रेखा कैसी है इसके बारे में आप पहला वीडियो देख चुके हैं। अब चूंकि सूर्य रेखा जो आपको समाज में मान सम्मान प्रसिद्धि दिलाती है, वो रेखा कहाँ से बनती है, कैसे बनती है, उसकी रंग रूप कैसा हो और उससे हम क्या-क्या देख सकते हैं। जिसके हाथ में सूर्य रेखा नहीं है उस व्यक्ति का जीवन कैसा होता है, या जिसके हाथ में सूर्य रेखा बहुत बड़ी है उसके जीवन में क्या-क्या घटनाएं होती हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं सूर्य रेखा के बारे में। सूर्य रेखा, अब आप जानते हैं कि भाग्य रेखा के ही बगल सूर्य रेखा होती है। हम आपको दिखाना चाहते हैं कि ये रेखा यहाँ से निकलने वाली रेखा को भाग्य रेखा कहते हैं। ठीक इसके बगल इसको सूर्य की उंगली कहते हैं, इसको सूर्य का पर्वत कहते हैं। यहाँ पर निकलने वाली रेखा को ही हम सूर्य रेखा कहते हैं। सूर्य रेखा अगर नहीं है उस व्यक्ति किसी के हाथ में तो आप मानकर चलिए कि समाज में उसका बहुत मध्यम योग्यता है, मान सम्मान भी ऐसे नार्म साधारण है। और अगर सूर्य रेखा उसके हाथ में स्पष्ट रूप से बनी है, पूरी तरह से लालिमा लिए हुए है, तो ये आप मानकर चलिए कि यह व्यक्ति अपने समाज में ऐसा कोई कार्य जरूर करेगा जिससे इसका समाज में मान सम्मान में वृद्धि हो।
चूँकि सूर्य रेखा बहुत लंबी नहीं मानी गई है, अगर सूर्य रेखा बहुत लंबी है तो आप ये मान के चलिए कि यह व्यक्ति अपने घमंड अहंकार के कारण बहुत बड़ा काम तो नहीं कर पाएगा, लेकिन हमेशा अपने बड़ बड़प्पन को ही बखान करता रहेगा। अब सूर्य रेखा के बारे में हम आपको ये बताना चाहते हैं, किसी किसी के हाथ में सूर्य रेखा दो होती है। यहाँ पर अगर दोहरी सूर्य रेखा किसी के हाथ में पाई जाती है तो उसके मान सम्मान में गिरावट आती है। सूर्य रेखा अकेली हो, सुंदर हो और मध्यम श्रेणी की, यानी कि बहुत लंबी ना हो। जैसा कि भाग्य रेखा मणिबंध से निकलती है और मध्यमा तक जाती है, ऐसे ही सूर्य रेखा अगर मणिबंध तक आती है तो यह व्यक्ति अपने अहंकार के कारण कोई सफलता जल्दी प्राप्त नहीं कर सकता है। सूर्य रेखा छोटी हो, मध्यम हो, लेकिन स्पष्ट हो। अब जिसके हाथ में दो सूर्य रेखा है और दोनों सूर्य रेखा बहुत मध्यम हैं तो ये व्यक्ति कई क्षेत्रों में प्रयास करेगा। ज़्यादातर ऐसे लोग मैकेनिक होते हैं और छोटे मोटे काम करते हैं, ये बड़ा काम नहीं हासिल कर पाते हैं क्योंकि इनके पढ़ाई लिखाई के मामले में ही शुरू से ही रुकावटें पैदा होती हैं। अब चूँकि सूर्य पर्वत को भी आप देखिए, सिर्फ आप सूर्य रेखा को देख के कोई फलादेश ना कीजिए। सूर्य का पर्वत अच्छा हो, उभरा हुआ हो, लालिमा लिए हो और उसके साथ साथ जो उसकी ऊपर सूर्य की रेखा बनी हो वो भी स्पष्ट हो, और अगर वो रेखा आकर के आपके हृदय रेखा को छूती है तो ऐसा व्यक्ति समाज में उच्च कोटि की प्रसिद्धि प्राप्त करता है। ये अपने बलबूते पे अच्छा अधिकारी बनता है, समाज में भी इसका मान सम्मान बढ़ता है। अगर यही रेखा सूर्य रेखा मस्तिष्क रेखा को छूती है तो यह व्यक्ति अपने बुद्धि के द्वारा समाज में ऐसे ऐसे नए नए कार्य करता है कि इसकी चारों तरफ प्रशंसा होती है। हाँ, अगर वो मस्तिष्क रेखा से भी ऊपर आ रही है और साथ साथ उसकी भाग्य रेखा भी उसको साथ दे रही है तो फिर सोने में सुहागा। आप ये मान के चलिए कि यह व्यक्ति अपने जीवन में जो भी काम करता है वो बहुत सोच समझ कर करता है, साथ ही साथ चूंकि उसका भाग्य भी साथ देता रहता है, इसलिए ये अच्छे लोगों के बारे में अच्छी जानकारी रखता है, अच्छे लोगों के बीच उठना बैठना, सामाजिक कार्य करना और शिक्षा दीक्षा के क्षेत्र में भी इसकी अच्छी पकड़ होती है।
अब जिसके हाथ में सूर्य रेखा नहीं है, ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ में सूर्य रेखा बिल्कुल नहीं है, तो वह व्यक्ति बहुत संघर्ष करता है, लेकिन अच्छी जीविका प्राप्त करता है, लेकिन जो सामाजिक मान सम्मान प्रसिद्धि है वो उसे बहुत थोड़ा ही मिलता है। कारण क्या है कि सूर्य रेखा ही मान सम्मान का प्रतीक है, इसलिए सूर्य रेखा का हाथ में होना अनिवार्य है। अगर सूर्य रेखा है लेकिन टूटी फूटी है तो भी आप मान के चलिए कि यह व्यक्ति अपने परिवार में तो अच्छा इसको सम्मान मिलेगा, लेकिन समाज में इसको उतना महत्व नहीं दिया जाएगा। जैसे किसी की सूर्य रेखा निकलती है और ऊपर आकर दो पार्ट में बढ़ जाती है, तो ऐसे व्यक्ति समाज के लिए तो बहुत अच्छा करते हैं, लेकिन वो कोई ऐसी छोटी गलती कर देते हैं कि जिससे इनकी मानहानि होती है। इसके अलावा अगर सूर्य रेखा पे क्रॉस बना हुआ है या सूर्य पर्वत पर क्रॉस बना हुआ है, ऐसे व्यक्ति को नेत्र दोष जरूर होता है। इसके अलावा ये सरकारी नौकरी अगर किसी तरह पा भी जाएं तो उसमें बहुत संघर्ष होता है, यानी कि इनका जीवन दुखदाई हो जाता है। हमेशा इनको अधिकारियों से प्रताड़ना मिलती है। समाज में कोई भी काम करना के लिए अगर ये कुछ शुरू करते हैं तो उसमें तरह तरह के प्रश्न सामने खड़े हो जाते हैं। सूर्य रेखा पर अगर लाल बिंदु का कोई स्पॉट है तो भी आप ये मान के चलिए कि इस व्यक्ति के जीवन में सामाजिक कार्य करने की तो बहुत इच्छा है, लेकिन उसे सहयोग न मिलने के कारण वो अकेलापन महसूस करता है और कोई भी कार्य शुरू तो करता है लेकिन उसे पूर्ण नहीं कर पाता है। सूर्य रेखा और भाग्य रेखा अगर दोनों सीधी रेखा चलते हैं और भाग्य रेखा लंबी होकर मणिबंध की तरफ आ जाती है, सूर्य रेखा आकर के बीचों बीच हथेली में रुक जाती है, तो भी यह व्यक्ति अपने जीवन के तीस वर्ष में ही ऐसा महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर लेता है कि फिर उसको आगे अपनी कोई भी विघ्न बाधाएं अधिक नहीं आती हैं। वैसे तो विघ्न बाधाएं हर व्यक्ति के जीवन में आती ही रहती हैं, लेकिन यह व्यक्ति उनको बड़ी आसानी से हटा देता है या उनसे मुकाबला करके विजय प्राप्त करता है। सूर्य रेखा जब निकल के भाग्य रेखा से मिल जाती है, क्योंकि कहीं-कहीं ये देखा गया है कि सूर्य रेखा आगे बढ़ते बढ़ते भाग्य रेखा में मिल जाती है, तो यह व्यक्ति शुरू से ही मेहनती होता है और जहाँ ये भाग्य रेखा में मिलती है, इस व्यक्ति का उस जन्म के उस समय उम्र में उसका भाग्य साथ देता है। यहाँ से इसको समाज में मान सम्मान प्रसिद्धि मिलनी शुरू होती है।
सूर्य रेखा के ठीक बगल एक छोटी सी रेखा होती है, उसे हम विद्या रेखा भी बोलते हैं। ये आप जरूर ध्यान रखिए कि सूर्य रेखा के बगल में ये विद्या रेखा भी स्पष्ट छोटी होती है। ये रेखा को आप बहुत सूक्ष्म दृष्टि से देख सकते हैं, लेकिन अगर उस रेखा में भी किसी भी तरह की रुकावट या क्रॉस या कोई स्पॉट नहीं है तो यह व्यक्ति अच्छी शिक्षा प्राप्त करता है, अपने ध्येय के प्रति पूर्ण लगाव रखता है और उसमें सफलता प्राप्त करता है। हाँ, अगर सूर्य रेखा आगे चल के जीवन रेखा में मिल जाती है तो ऐसा व्यक्ति अपने मान सम्मान के लिए हमेशा लड़ता झगड़ता रहता है। वैसे तो उसको मान सम्मान थोड़ा बहुत मिलता है, लेकिन उसे हमेशा अपने मान सम्मान की ही चिंता रहती है। उसे समाज में उतना अधिक कार्य करने की फिक्र नहीं होती है, लेकिन मान सम्मान में अगर छोटी सी भी बात उसके दिल में खटक गई तो वो जब तक उसका या तो बदला नहीं ले लेगा या उसके प्रति दोबारा सामने वाले से माफ़ी नहीं मंगवा लेगा, तब तक ऐसा व्यक्ति शांति से बैठ नहीं सकता है। सूर्य रेखा कभी-कभी निकल के हृदय रेखा को पार करते हुए और चंद्र पर्वत की तरफ चली जाती है। यह आप बहुत ध्यानपूर्वक देखिए कि वो सूर्य रेखा निकलकर किस पर्वत की तरफ जा रही है। जैसे कि अगर वो चंद्रमा की तरफ गई है तो यह व्यक्ति का घर में तो उतना मान सम्मान नहीं मिलेगा, लेकिन घर के स्थान से बाहर विदेशों में इसको बहुत अच्छी प्रसिद्धि मिलती है, वहाँ इसकी बड़ी इज्जत होती है और मान सम्मान भी खूब मिलता है। यही सूर्य की रेखा अगर मंगल की पर्वत पर गया है, मंगल का पर्वत मैं आपको बता चुका हूँ, आगे मैं पर्वत के विषय में जब बताऊंगा तो आपको प्रत्येक पर्वत के विषय में अलग-अलग समझाऊंगा। मंगल का पर्वत का स्थान ये लोअर और अपर मंगल माना गया है। तो अगर सूर्य रेखा मंगल के पर्वत की तरफ जा रही है तो ऐसा व्यक्ति दृढ़ निश्चयी होता है। जो इसने ठान लिया उसके लिए इसको कोई भी बलिदानी देनी पड़े ये देता है, लेकिन अपने बलबूते पर वो वो मुकाम जरूर हासिल करता है जिसके लिए वो संघर्ष करता है। सूर्य रेखा, वैसे तो सूर्य रेखा बुध पर्वत की तरफ बहुत कम ही जाती है, लेकिन अगर बुध पर्वत की तरफ या बुध रेखा से मिलती हुई रेखा सूर्य रेखा को टच करती है तो आप मान के चलिए कि यह व्यक्ति अपने व्यापार बिजनेस से बहुत अधिक अधिक उन्नति प्राप्त करेगा। सूर्य रेखा जितनी सुंदर हो, बहुत बड़ी ना हो, क्योंकि आप, मैंने भी कई लोगों के हाथों में देखा है कि उसकी भाग्य रेखा बिल्कुल मणिबंध तक गई है, सूर्य रेखा भी उसकी पूरी मणिबंध तक गई है। अब ऐसे व्यक्ति, व्यक्तियों का फलादेश करने में आप कंफ्यूज हो जाएंगे, क्योंकि सूर्य रेखा से देखकर अगर आपने फलादेश कर दिया तब तो ये राजा महाराजा होना चाहिए। भाग्य रेखा भी उसकी इतनी बड़ी है कि ये अगर मिट्टी भी छुए तो सोना हो जाए, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर उसके पर्वत सही हैं, पर्वत अच्छे उभरे हैं, इसके अलावा उसकी मस्तिष्क रेखा को उस समय देखना बहुत अनिवार्य है, क्योंकि यह व्यक्ति कैसा निर्णय लेता है, कैसा काम का चुनाव करता है, ये बहुत बड़ा मायने रखता है। सिर्फ सूर्य रेखा ही होने से आप किसी का ऐसा फलादेश कभी कदापि ना कीजिए कि ये व्यक्ति राजा महाराजा या बहुत बड़ा आदमी बनेगा, क्योंकि मान सम्मान तो सूर्य देता है, लेकिन सूर्य ऐसा है कि जो एक एक दिन सोच समझकर निर्णय लेने वाला है, क्योंकि उसको अपने मान सम्मान की हमेशा चिंता रहती है। अब जिन कुछ लोगों के हाथ में सूर्य रेखा बहुत टेढ़ी मेढ़ी चलती है, ऐसे लोग बिल्कुल लापरवाह किस्म के होते हैं, इनको अपने मान सम्मान की चिंता नहीं होती है, कोई भी उल्टा सीधा काम कर डालते हैं, तो इनका जितना सम्मान भी होता है उतना अपमान भी होता है। इसलिए सूर्य रेखा जितनी साफ सुथरी और सीधी होगी उतना ही व्यक्ति के विषय में आप अच्छा फलादेश कर सकते हैं। तीसरी चीज़ कि अगर ये सूर्य रेखा भाग्य रेखा को भी क्रॉस करते हुए और उसके बाद ये मणिबंध की तरफ निकलते हुए कई भागों में बांट जाती है, जैसे दो रेखा में बट गई, तीन रेखा में बट गई, कभी-कभी तो गौपुच्छ यानी कई रेखाओं में बट गई, तो ऐसा व्यक्ति जीवन भर तो अच्छा मान सम्मान प्राप्त करता है, लेकिन अंत में इसके जीवन में ऐसी कोई ज़रूर असामाजिक गलती कर डालता है जिससे कि इसकी जो भी मान मर्यादा है वो समाप्त हो जाती है। सूर्य रेखा अगर हाथ में बहुत गहरी है और बहुत लाल है, चौड़ी है, तो ऐसा व्यक्ति भी कठोर हृदय का बनता है। इसलिए ये ध्यान रखना चाहिए, सूर्य रेखा हल्की हो, सुंदर हो, पतली हो, लेकिन साफ सुथरी हो, तो इस व्यक्ति के जीवन में रुकावटें, संघर्ष आएगी, ऐसा नहीं होता है, लेकिन ये अपनी सूझबूझ से और अपने हिम्मत के बल पे अपने मुकाम को हासिल करता है। सूर्य रेखा जैसे कि कभी-कभी शुक्र के पर्वत की तरफ भाग जाती है, तो ऐसा व्यक्ति मान सम्मान के प्रति तो बहुत चिंतित होता है, लेकिन थोड़ा कामी प्रवृत्ति का होता है। इसलिए आप ये ध्यान रखिए कि इसे अपने कुछ गलत निर्णय के कारण या कहा जाए कि ये गलत लोगों के बीच पड़कर अपने मान सम्मान की मर्यादा खो देता है। सूर्य रेखा साफ हो, सुथरी हो, सीधी निकली हो, बहुत बड़ी ना हो, लेकिन कम से कम वो हृदय रेखा को पार करे, तो ऐसा व्यक्ति समाज में अच्छा मान सम्मान प्राप्त करता है।
सूर्य रेखा पर अगर काला तिल है तो भी ये उसके जीवन में कहीं ना कहीं कलंक लगाने का कार्य करता है। इसलिए ऐसे लोगों को अपने विपरीत लिंगी लोगों से दोस्ती करते समय, बातचीत करते समय बहुत सावधानी पूर्वक व्यवहार करना चाहिए, जिससे इनका मान सम्मान में ठेस ना आवे। वैसे तिल वगैरह ऐसे हाथ में निशान होते हैं जो अस्थाई नहीं होते हैं। कभी-कभी ये कुछ समय के लिए निकलते हैं, फिर वो उम्र के साथ नष्ट हो जाते हैं या अदृश्य हो जाते हैं, उनको हम आसानी से देख नहीं पाते। तो ऐसे तिल का या काला तिल का कोई महत्व नहीं है। अब कुछ लोगों का कहना है कि तिल है यहाँ मुट्ठी में बंद हो जाता है तो वो तिल शुभदायक होता है। ये बात सही है कि वो धन देता है तिल, लेकिन वो तिल का कौन से पर्वत से संबंध है इसको भी आपको अच्छी जानकारी होना चाहिए। तो हमने आप लोगों को आज सूर्य रेखा के बारे में बताया है। तो मैं आप लोगों से आशा करता हूँ कि ये आज की जानकारी सूर्य रेखा के बारे में आप अच्छी जानकारी प्राप्त कर लिए हैं। इसके अलावा भी यदि आप जीवन रेखा के बारे में जानना चाहते हैं, मस्तिष्क रेखा के बारे में जानना चाहते हैं या हृदय रेखा के बारे में जानना चाहते हैं, तो मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि ये नीचे जो लिंक है मेरा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको हस्तरेखा के अन्य रेखाओं के बारे में भी पूरी जानकारी मिलेगी। नमस्कार।